तो हेलो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं कि आपके Exam से 15-20 दिन पहले आपको क्या करना चाहिए, आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आज हम उस बारे में बात करने वाले हैं। क्या आपको फॉलो करना है, क्या आपको चीज़ें करनी है और क्या चीज़ें आपको नहीं करनी है, आज टोटल उसी बारे में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं पहली चीज़ से। पहली चीज़ है आपकी फॉलो आ रूटीन। आपको एक रूटीन फॉलो करना है। जैसे कि बाकी सब ब्राइट है लेकिन ये आपका रूटीन लाइट है, वैसे ही आपका रूटीन भी लाइट है। तो उसको थोड़ा स्ट्रांग बनाओ, एक रूटीन परफेक्ट बनाओ। अपने रूटीन के अंदर एटलीस्ट आप फाइव टू सिक्स आवर्स स्टडी करो, क्योंकि Exams करीब हैं, आपके 15-20 दिन बाद Exams हैं। भाई आपको स्टडी करना है, ज़्यादा करना है, तो अपने रूटीन में पाँच से छः घंटे स्टडी इंक्लूड करो। आपके कोचिंग्स को हटा के, आपके स्कूल को हटा के आपको पाँच छः घंटे दिन में स्टडी के निकालने हैं। अब कहीं भी निकालो, वो रात में निकालो या अर्ली मॉर्निंग निकालो, लेकिन आपको स्टडी करनी है, ठीक। तो एक परफेक्ट रूटीन बनाओ, एक टाइम टेबल बनाओ कि पाँच छः घंटे स्टडी करनी है, अब कभी भी कर लो, ठीक है। सुबह करो या शाम करो या स्कूल में कर लो। एक चीज़ प्रो टिप, अगर आप स्कूल जा रहे हो तो स्कूल में क्या करो, जो आपके खाली पीरियड्स हैं या फिर आपके जो भी इंटरवल टाइम है जिसमें आप कुछ नहीं कर रहे हैं, जो भी कुछ भी कभी-कभी टीचर्स नहीं आते हैं, तो उसमें भी आप स्टडी करो, तो आप उसमें भी इसको इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। सेल्फ स्टडी करनी है। सेल्फ स्टडी क्या होती है, जो आप खुद स्टडी करते हो, आप खुद जानते हो, तो आपको उसको इंक्लूड करना है कि आप जो सेल्फ स्टडी में कर रहे हो। तो सेल्फ स्टडी आप किसी भी टाइम कर सकते हो, आप एम्प्टी पीरियड में करो या फिर आप इंटरवल टाइम पे करो या फिर आप घर में रात में करो या सुबह करो, वो आपकी मर्जी है। उसके बाद हम बात करते हैं सेकंड थिंग की, study when there is minimum disturbance. ऐसे टाइम पे स्टडी करो जब आपको सबसे कम डिस्टर्बेंस होता है। अब सबसे कम डिस्टर्बेंस कब होता है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी फैमिली कैसी है, आप कहाँ रहते हो। कहीं कहीं पर रात में इतना डिस्टर्बेंस होता है क्योंकि फैमिली गैदरिंग होती है, लेकिन कहीं कहीं मॉर्निंग में ज़्यादा होता है। तो आप उसके अकॉर्डिंग अपना एक टाइम फिक्स करो। हो सकता है कि आपके यहाँ जल्दी सोते हो तो आप राइट रात में स्टडी करो ताकि आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, या फिर आप सुबह अर्ली मॉर्निंग स्टडी कर सकते हो क्योंकि सुबह कोई नहीं जागता होता है, ना ही कोई आपको ऑनलाइन मिलेगा, ना ही कोई आपको बाहर कोई मिलेगा जिससे आप बात कर सको, तो आपको डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा, कोई आपसे काम को नहीं कहेगा और आप स्टडी कर पाओगे विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन, ठीक। तो ऐसा टाइम चुनो जिस टाइम पर डिस्ट्रैक्शन ना हो और लगातार पढ़ते जाओ। उसके अंदर एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, जितना घंटे मिले उस टाइम पढ़ो। सबसे बेस्ट मेथड है कि आप उस टाइम स्टडी करो जिस टाइम पे डिस्टर्बेंस कम हो। और सिलेक्ट आपको खुद करना है कि किस टाइम पे डिस्टर्बेंस कम होता है, वो आपके अकॉर्डिंग होगा, ओके। तो आपको उस टाइम स्टडी करनी है जिस टाइम पे मिनिमम डिस्टर्बेंस होता है, ओके। बात कर लेते हैं आप थर्ड पॉइंट की, जो है don't use your mobile.
अब ऐसा नहीं कि मोबाइल बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, यूज़ कर सकते हो बट एक्सेस यूज़ नहीं करना है, आपको एक्सेसिव यूज़ नहीं करना है, थोड़ा कम यूज़ करो उसको और उसको साइलेंट रखो। ओके, साइलेंट रखोगे तो आपको नोटिफिकेशन कम मिलेंगी, कब आप उससे डिस्ट्रैक्ट होगे, आप उसको तभी यूज़ करोगे जब जब आपको ज़रूरत होगी। तो अपने फ़ोन को साइलेंट रखो। दूसरी चीज़, अपने फ़ोन का डेटा ऑफ रखो। तीसरी चीज़, अपने फ़ोन में जो आपके एप्लीकेशंस हैं उनके नोटिफिकेशन को ऑफ कर दो। आप उसको तभी ओपन करो जब आपका मन हो, तब नहीं जब आपको कोई बुलाए। ओके, तो इसका नोटिफिकेशन ऑफ कर दो, डेटा ऑफ रखो, जब ज़रूरत हो तभी ओपन करो। और आप रूटीन तो बना रहे हो अपना, रूटीन के अकॉर्डिंग पढ़ो, रूटीन के अकॉर्डिंग ही फ़ोन यूज़ करो। ये नहीं कि पढ़ाई के टाइम पे फ़ोन यूज़ कर रहे हो और जब फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो पढ़ाई दिमाग में आ रही है, तो ऐसा नहीं करना है। एक टाइम फिक्स करो और उसके अकॉर्डिंग चलते जाओ। आराम से आप बिना किसी एक्स्ट्रा एफर्ट के अच्छे से मार्क्स लेकर आओगे, टॉप कर जाओगे अगर ये चीज़ें फॉलो करोगे Exam से पहले। ओके, उसके बाद हम बात कर लेते हैं फोर्थ पॉइंट की, that is revise before you go to bed. जब आप सोने जाओ उससे पहले आप रिवाइज कर लो, ठीक। आप जब सोने जा रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप सोते हो 11 बजे या 12 बजे, तो आप 10 बजे ही रिवीजन करना स्टार्ट कर दो जो भी आपने दिन भर में पढ़ा है। क्योंकि आप जब रात में उसको पढ़ लोगे और फिर सो जाओगे और फिर अगेन सुबह उठ के उसको पढ़ोगे तो आपको वो चीज़ बार बार रिपीट होगी, तो आपको याद हो जाएगी। ये ट्रिक अपना के देखो आप, या तो सोने से पहले रिवाइज कर लो या फिर आप सुबह सुबह उठने के बाद रिवाइज कर लो। दोनों में से एक काम करो, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, आपको जो भी याद करोगे आपको याद हो जाएगा, ठीक है। इसको ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत से बहुत थर्टी मिनट या एक घंटा लगेगा आपको रिवाइज करने में पूरे दिन का सिलेबस जितना आपने पढ़ा है, और आपका काम काफ़ी ईजी हो जाएगा। ओके, उसके बाद है आपकी फिफ्थ टिप, जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं, जैसे कि आपको अपनी स्लीप पे फोकस करना है कि आप सही से सो रहे हो या नहीं। कभी भी स्लीप को सेक्रीफाइस करके आपको स्टडी नहीं करनी है, उसका बुरा इंपैक्ट होता है। बट अगर आपका कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम है कि आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं है तब आप कर सकते हो, बट फिलहाल मत करना। ओके, तो स्लीप पे फोकस करो कि आप seven to eight hour sleep लो, आपके लिए ज़रूरी है वो। उसके बाद आप थोड़ी बहुत योगा या फिर एक्सरसाइज ज़रूर करो, क्योंकि आप दिन भर पढ़ोगे, आप इतना हार्ड वर्क नहीं करोगे तो आपको थोड़ा एनर्जेटिक फील नहीं होगा। तो उसको फील करने के लिए या तो आप एक्सरसाइज कर लो ताकि आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाए, आपके ब्रेन में ब्लड पहुंच पाए और आप स्टडी कर पाओ, ठीक। काफ़ी ज़रूरी है, करना चाहिए आपको कि योगा करो या तो एक्सरसाइज करो। और उसके साथ साथ हेल्दी फूड, ये आपको ध्यान रखना है। सुनने में काफ़ी बेसिक आपको लग रहा होगा कि सर क्या बता रहे हैं, हमें कौन सा जिम करनी है, बट आपको उसका ध्यान रखना है। अगर आप हेवी फूड खाओगे, आपका जो ब्लड होगा, ब्लड फ्लो होगा ज़्यादातर आपके पेट की तरफ होगा, आपने साइंस पढ़ी होगी, तो आपको थोड़ी नींद आएगी। खाना खाने के बाद नींद आती है ना, तो खाना खाने के बाद आपको नींद आएगी। अगर हेवी खाना खाओगे आप तो और नींद आएगी तो पढ़ नहीं पाओगे। तो हेल्दी फूड खाओ, लाइट फूड खाओ, आपको नींद ना आए और आप देर तक पढ़ पाओ। एक टिप और इसके अंदर, अगर आपको नींद आती है तो आप चाय या फिर आप कॉफ़ी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। चाय या कॉफ़ी ही करना, कहीं में जो एनर्जी ड्रिंक्स आती है उनको यूज़ मत करना, वो काफ़ी एडिक्टिव होती है। एडिक्टिव तो यह भी होती है बट इतनी नहीं होती है, ओके। तो आप इनको कर सकते हो यूज़, आपको नींद कम आएगी, ओके। तो ये टिप यूज़ करो Exam से 15-20 दिन पहले, आपको काफ़ी हेल्प करेगा और आप Exam में अच्छे मार्क्स भी ला पाओगे। तो ये थी आज की वीडियो, आज का टॉपिक कि आपको कैसे स्टडी करनी चाहिए 15-20 दिन पहले और कैसे आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो इन टिप्स को फॉलो करके, ठीक है। पढ़ना क्या है उसकी वीडियो बाद में बनाएंगे कि आप क्लास 6 7 8 9 जिसमें भी हो आपको क्या पढ़ना है, इस दिन में कैसे रिवीजन करना है, वो मटेरियल वीडियो है उसको अलग बनाएंगे, लेकिन यहाँ है कि आपको करना क्या है इन दिनों में। तो अगर ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपको उसके बारे में और जानना है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए ताकि मैं उस पर वीडियो बनाऊं और आप उस चीज़ को फॉलो कर पाओ। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.